टमरस लागिन सब नियर कर माटी बेस रहेल, मुदा जेकर में जीवांश हो उ और बेस रहेल। इकर अलावे ई गोइठ के ध्यान में रखे के चाही कि बेस से पानी निस्के कर सुविधा हो, उसन माटी टमरस ले बेस रहेल। इकर उन्नत प्रभेद इके ध्यान से सुनो। टमरस कर उन्नत प्रभेद में इलाहाबाद सफेदा, लखनऊ उनचास सरदार, अर्का मृदुला, ललित अर्का, अमूल्या और बिरसा चिया के अमरूद एक और बिरसा चिया के अमरूद दो है। इकर प्रसार विधि कैसन है? इकर प्रसार विधि है गुटी और चश्मा। इकर जे पौधा लगाए है उकर रोपण विधि कैसन है? यदि समभूमि है तो उकर लगिन चार कोनिया या कि आयताकार रहे बढ़िया रहेल और ढलुआ भूमि है तो उकर लगिन कंटूर विधि सबसे बढ़िया है। पौधा मनक मध्य कर दूरी कितना रखे के चाही? टमरस लगिन पौधा मनक मध्य कर दूरी रहे के चाही पाँच मीटर से पाँच मीटर। यदि सघन रोपण प्रणाली के रोरे अपनाथी तो ओकर लगिन राखो दो दशमलव पाँच मीटर से दो दशमलव पाँच मीटर। गाढ़ा कर आकार रोपे के बेरा रोरे के राखे है एक मीटर लंबाई में, एक मीटर चौड़ाई में और एक मीटर गहराई में। यदि इसन राखब तो टमरस कर बढ़िया उपज रोरे के भेटाई। और इके बनाए के बेरा है अप्रैल से मई तक। गाढ़ा कोड़ दे ही रोरे अब ओकर में पौधा लगाए है तो पौधा लगाए कर बेस बेरा है जून से जुलाई। अब रोरे के गाढ़ा भरे के बेरा माइंद कर प्रयोग करे है। गाढ़ा के भरे के बेरा माइंद कर जरूरत पड़ेल तो उकर लगिन गोबर माइंद रोरे के चाही आठ किलोग्राम, करंज खरी चाही एक किलोग्राम, डीएपी सात सौ पचास ग्राम, एमओपी चार सौ ग्राम, मिथाइल पैराथियोन धूल पचहत्तर ग्राम और चूना एक किलोग्राम। गाढ़ा तो भर देली। अब हमरे के गाढ़ा भरल बादे इकर में पौधा लगाए देली। अब पौधा लगाल बादे माइंद कर जरूरत है, उर्वरक कर जरूरत है। तो इकर लगिन रोरे के माइंद और उर्वरक कितना देखे सके ध्यान से सुनो। यदि पौधा एक बरिस कर हो जाए तो उकर में गोबर माइंद देखे रोरे के दस किलोग्राम, नेत्रजन 115 ग्राम, स्फुर 60 ग्राम और पोटास 60 ग्राम।
समान अनुपात में खाद कर मात्रा के 5 बरिस तक बढ़ाते जाओ। उर्वरक के साल में बराबर बराबर दो भाग में देते रहो। इकर अंतर्वर्ती फसिल कौन कौन है? इकर अंतर्वर्ती फसिल है पपीता, सब्जी और औषधीय पौधा मन, दवाई वाला पौधा मन। पौधा लगाए देली, माइन दे देली, इके पटाएक भी दरकार है। पटाएक कखन कैसन है? जाड़ कला में इके 20 से 25 दिन में और गरम कला में 10 से 15 दिन भीतरे इके पटाए देख चाहिए। अब पटाए दे ही सब चीज हो गलक। इतना में अमरूद रोरे के नी भेटाई। एखन इकर में हमरे मन के देखे है कि इकर में यदि रोग लाग जाए, पिलवा मन लाग जाए तो उकर सुरक्षा कैसे करब। रोकथाम कर उपाय। बीमारी लागल डायर मन के तुरते काट के छिनकाए देख चाहिए। यदि इसन नी करल जाए तो उ बीमारी दोसर डायर मन में झट के पहुंच जायल और गोटा पौधा के बीमार कर देल। दोसर है गज कर चारों बटक माटी में चूना और माइंद पानी देते रहें। आगे है तीसर है फफूंदी नाश करैया दवाई कार्बेंडाजिम 0.02% से जैर कर आसे पासे कर माटी के पटाए देव और मेटासिस्टॉक्स 0.05% और जिंक सल्फेट कर छिड़काव करे चाहिए। रोग रोधी प्रभेद जैसे बनारसी, नासिक, लखनऊ 49 कर चयन करूँ। यदि रोरे रोग रोधी प्रभेद के लगाब तो एकर में बीमारी कम होई, पिलवा कम लागी और रोरे के फर बढ़िया भेटाई। से कोशिश करूँ कि जखन लगायक है तो रोग रोधी प्रभेद के लगाओ। अब इकर में एगो बीमारी होयल कैंकर रोग। इकर लक्षण कैसन है से के ध्यान से सुनू। यदि टमरस कर गछ में छोटका छोटका फर मन में डंठल दाना मने दिशेल और फर मन विकृत हो जायल तो पूछू कि इकर में कैंकर रोग हो जाए। इकर प्रबंधन लगिन रोरे के का करे है? इकर प्रबंधन लगिन रोरे गछ मन में ब्लाइटॉक्स 50 या कि फाइटोलॉन 0.3% कर छिड़काव कर देव। इकर से रोर पौधा सुरक्षित रही। अब रोरे की इकर से उपज कितना भेटाई सेखो जाने है। उपज प्रति पौधा रोरे के कितना भेटाई? यदि कलमी टमरस के यदि लगाए ही रोरे तो प्रति पौधा एक बछर में रोरे के भेटाए जाए 750 किलोग्राम।
अब इकर से शुद्ध लाभ कितना भेटाई? इकर से शुद्ध लाभ रौरे के मिली 40 से 50 हजार रुपए प्रति हेक्टर प्रति बरिस, माने कि हर एक बरिस रौरे के इकर में फायदा भेटाई 40 से 50 हजार रुपए कर।